हमारे साथ में इस वक्त AK mishra साहब भी बने हुए हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। ठीक है डांगी साहब, आपके पास वापस आती हूँ। मिश्रा साहब, राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर आपको क्या नजर आ रहा है अभी बजट को लेकर के, क्योंकि 2023 में 9 राज्यों में विधानसभा के चुनाव भी हैं और फिर 2024 का लोकसभा चुनाव, तो ऐसे में कैसे आंकते हैं इसको?
इंक्रीजिंग, मतलब 2014 में पच्चीस सत्ताईस हजार करोड़ हाईवे में था, तीस पैंतीस हजार करोड़।
और दूसरा सवाल ये कि लगातार देखिए सरकार की तरफ से कोशिश तो की गई सबका साथ सबका विकास, लेकिन रोजगार में कहीं कुछ खास इस बार नजर नहीं आए। रोजगार को एक तरह से कहा जाए तो रोजगार पर सरकार ने ध्यान ही नहीं दिया है। जो मुद्दा विपक्षी पार्टियां लगातार उठा रही हैं, रोजगार और महंगाई, आज के इस बजट में रोजगार और महंगाई काफी दूर थी।
देखिए मैम, राजनीतिक विश्लेषक होने के कारण सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगा कि ये बजट बिल्कुल भी राजनीतिक नहीं है।
हम्म।
जो नेता बोल रहे हैं ये राजनीतिक है तो मैं उनको बोलूँ भाई चुनाव तो पाँच साल में होता है, बजट तो हर बार आता है।
बिल्कुल बेशक।
अगर उनको ये लग रहा था कि भाई ये बजट राजनीतिक होगा तो जाके इलेक्शन कमीशन में एप्लीकेशन देते, धरना प्रदर्शन हल्ला करते, कोर्ट जाके रुकवा देते कि भाई चुनाव होने वाला है, साल भर के बाद बजट मत करिए। हिम्मत तो है नहीं कि ये रोक दें। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जो लोग ये बोल रहे हैं कि इस बजट में कुछ नहीं है, तो मैं सारे नेताओं से और सबसे पूछूंगा कि जो सात लाख का स्लैब में रिबेट दिया गया है, क्या अपनी तनख्वाह और कमाई से वो डिक्लेयर करके देंगे सरकार को?
जी।
जी हम नहीं लेंगे, हाँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल।
देखिए, माई लिटमस टेस्ट इसको बोलते हैं, माई एसिड टेस्ट या लिटमस टेस्ट बोलते हैं, तो हम इसी पैरामीटर पे देखते हैं।
हाँ।
आपका एक सबसे वाजिब सवाल है जो कि एड्रेस करना चाहिए कि वाकई में कि बजट में जो आप बोल रहे हैं कि भाई नौकरी के लिए और महंगाई के लिए कुछ नहीं है, अब जो अर्थशास्त्री हैं वो जानते होंगे कि नौकरी और महंगाई ये दोनों चीज़ें हमेशा किसी भी एक्टिव economy में बाई प्रोडक्ट होते हैं। बाई प्रोडक्ट का मतलब क्या सरकार ये डिक्लेयर कर दे कि जी हम पच्चीस लाख नौकरियां देते हैं। अब इसको समझिए बाई प्रोडक्ट कैसे।
जी।
सरकार ने डिक्लेयर किया कि हम नोएडा में एक फैक्ट्री लगाएंगे, दस हजार नौकरियां क्रिएट हो गई कि नहीं।
हम्म। जी।
सरकार ने डिक्लेयर किया कि हम इतना एकलव्य स्कूल बनाएंगे, तो अड़तीस हजार पाँच सौ आप ही डाटा दिखा रही थी टीचर्स का हो गया कि नहीं हो गया।
जी बिल्कुल।
इसी तरीके से जैसे महंगाई हो गया, अब सरकार क्या करे, सरकार बजट में ये बोल दे क्या कि भाई महंगाई खत्म या इतना दे देते हैं, उससे नहीं। महंगाई को कंट्रोल करने के रेमेडीज क्या होते हैं, उसके तरीके दो ही होते हैं।
हम्म।
या तो आपकी इनकम बढ़ा दी जाए, this is one थिंग, फिर आपको महंगाई का, का असर नहीं होगा, महसूस नहीं होगा, यानी आपकी परचेजिंग इनकम बढ़ गई, परचेजिंग पावर बढ़ गई।
हाँ। जी। हाँ।
या दूसरी चीज़ ये होती है कि चीज़ों के, वस्तुओं के, सेवाओं के मूल्य को घटा दिया जाए, ठीक है।
ठीक है।
तो ये दो ही तरीके से महंगाई को कंट्रोल किया जाता है।
हाँ।
डाटा है कि महंगाई 6.5 या 6.8% का इन्फ्लेशन है, हालांकि 6% तक होता है, थोड़ा सा ये स्लाइटली ज़्यादा है।
जी बिल्कुल।
आप बोल सकते हैं कि situation tense but under pressure वाली है, हायर लेवल पे है।
हाँ।
महंगाई और इन्फ्लेशन का अगर आपको एग्जाम्पल देखना है, जो नेता नाराज हैं, मैं उनको, या जिनको लगता है कि भाई ये बजट, मैं हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं बोलता हूँ, जिनको लगता है कि ये बजट अच्छा नहीं है, वो सिर्फ ये देख लें, पाकिस्तान श्रीलंका का बजट देख लें।
जी।
वो यही करते थे, पॉपुलिस्ट अनाउंसमेंट, बिना सोचे समझे। डिफेंस ने, मिलिट्री ने मांगा तीस परसेंट, लो पैंतीस परसेंट, फलाने उसने मांगा मस्जिद ने ये दो, आज ही ले जाओ। कोई प्लानिंग नहीं फ्यूचर का, ग्लोबल economy का कोई नॉलेज नहीं, आज किस हालत में पहुंच गए हैं।
ठीक है।
मैं और दिन भर बैठ के मैं एक्सप्लेन कर सकता हूं और लॉजिक और economy के प्रिंसिपल के उस पर, क्योंकि economy की भी मेरी एक्सपर्टाइज है।
हम्म।
दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बोलता हूं, इस बजट में किया क्या है। मैंने पहले भी बोला था, बजट खैराती नहीं होगा, बजट इल्मी नहीं होगा, बजट जज्बाती नहीं होगा, बजट आसमानी नहीं होगा। मैंने कल ये बोला था डिबेट में, ये बजट न इल्मी है, न जज्बाती है, न खैराती है, न आसमानी है।
हाँ। जी। हाँ।
ये बजट है, इकोनॉमिक्स एक साइंस है, उसके बेस्ड पे जो ग्लोबल सिचुएशंस हैं उन चीज़ों को देखते हुए और देश को जहां लेके जाना है उनको रियलिटी में डेवलप करना उन फैक्टर्स को।
हम्म।
हाँ, कि अब एक बड़ा अच्छी चीज़ है, देखिए जिस जिसको इन्होंने इग्नोर कर दिया सारे पैनलिस्ट ने, पचास हवाई अड्डे बनाए जाएंगे। अब देख, सुनने में लगता है इसका कोई मतलब नहीं पड़ेगा, लेकिन इसका मतलब समझिए, इंडिया की जो टॉप टेन सिटीज़ हैं ना, टॉप टेन परसेंट सिटीज़ होती हैं, वो पचास आती हैं, लगभग पचास पचपन।
जी।
कोई भी एमएनसी बाहर से इंडिया में जब बिजनेस करने के लिए आती है ना, तो सबसे पहले वो टारगेट करती है कि टॉप टेन परसेंट यानी पचास पचपन सिटीज़ जो इंडिया है वहां पे वो अपना नेटवर्क बना ले, जो बैंक वगैरह है।
जी। हाँ।
पचास हवाई अड्डे अगर बन गए नए, और पहले तो है ही, तो कनेक्टिविटी क्या होगा और उसके परिणाम क्या होंगे।
जी। बिल्कुल।
इसका एक एग्जांपल और, जैसे मुंबई और दिल्ली एक्सप्रेस हाईवे रिकॉर्ड टाइम में बन के खुल रहा है, आपको पता है कि कितना इकोनॉमिक इंपैक्ट पॉजिटिव पड़ेगा उससे।
बिल्कुल। जी।
एक सड़क बना दीजिए, कितनी दुकानें चल जाती हैं, कितनी चीजें चल जाती हैं।
ठीक है। बेशक।
तो ये इनडायरेक्ट तरीके होते हैं लोगों की इनकम को, परचेजिंग कैपेसिटी को, राष्ट्र को मजबूत बनाने को, जनता को मजबूत बनाने को।
जी।
आप नौकरी करिए, बिजनेस करिए।
ठीक है।
एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है ना, अपेक्षा लोगों की ये है कि गवर्नमेंट बस पैसा उठा करके जेब में दे दे, तब ये बोलेंगे कि हाँ जी बजट अच्छा है। हाँ, आप नौकरी करने जाते हैं किसी फैक्ट्री में, जाके नोट तो नहीं छापते हैं ना, लेकिन महीने भर के बाद पैसा आपके जेब में आता है।
हाँ।
वो एक प्रोसेस है जो महीने भर चलता है, उसका बाई प्रोडक्ट एज ए पैसा आपकी सैलरी के रूप में आपके पास आ जाता है।
ठीक है।
तो ये मैकेनिज्म को समझना और डायनामिक्स को समझना बजट जैसे टिपिकल सब्जेक्ट के लिए जरूरी है। केवल नेतागिरी का चश्मा लगा करके आप देखेंगे तो बजट आपको कभी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, आपके दो क्वेश्चन बड़े जेन्युइन थे जो आपने पूछे हैं कि स्वास्थ्य और शिक्षा और
पीएचडी हूँ, पीएचडी की हुई है।
हम्म।
डिफेंस के ऊपर कोई खास फोकस नहीं है।
जी।
देखिए, दो चीज़ें मैं बताऊं, <clears throat> इसको ये समझा जाए कि स्वास्थ्य स्वास्थ्य और शिक्षा दोनों की अगर हम बात करें तो पिछले बजट में आप देखिए, जैसे जो घटनाएं हुई थी कि इतने एम्स बनाने के लिए, इतने प्राइवेट मेडिकल, इतने गवर्नमेंट मेडिकल बनाने के लिए जो बजट था।
हाँ। हाँ।
अब मान लीजिए दो साल पहले देश भर में 25 या 50 एम्स बनाने के लिए जो बजट पास हुआ तो एम्स दो चार साल में बन के तब तैयार होता है। तो अब इसका मतलब नहीं है कि वो हर बार देते रहेंगे उसी जगह के लिए बजट, एक तो ये होता है।
जी। हाँ, ठीक है।
दूसरा मेन डिफरेंस इसमें ये होता है कि शिक्षा और स्वास्थ्य ये स्टेट का मैटर होता है, सेंटर का कंट्रीब्यूशन शायद पाँच या दस परसेंट होगा, जो नेशनल लेवल के इंस्टीट्यूट होते हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हो गई और उसके साथ सेंट्रल इंस्टीट्यूट एम्स वगैरह जो हो गए उसमें होता है।
जी। हाँ। ठीक है।
तो ये भी एक रीज़न होता है कि हर स्टेट अपने ज़रूरत के हिसाब से शिक्षा और स्वास्थ्य का बजट अलग से बनाता है, अपने स्टेट के बजट में देता है।
हम्म। ठीक है।
अच्छा, ये एक आपने तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बोली थी जो डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है, डिफेंस।
डिफेंस। जी।
हमारा बजट डिफेंस का मेरे ख्याल से शायद अभी 12 या 13 परसेंट के आसपास है, मुझे एग्जैक्ट फिगर नहीं पता है।
हम्म, पाँच लाख चौरानवे हजार।
जिस हिसाब से, हाँ, जिस हिसाब से चुनौतियां हैं दोनों बॉर्डर पे और इंटरनल यानी ढाई फ्रंट का वॉर और ग्लोबल जो सिचुएशन चल रही है, उस हिसाब से हमारा बजट लगभग 17 से 20 परसेंट होना चाहिए, क्योंकि हर तरफ हम दुश्मनों से घिरे हैं, दुश्मनों की चालें, इंक्रोचमेंट हो रहा है।
हम्म। जी। जी। हाँ।
हो सकता है गवर्नमेंट को ये लगा हो क्योंकि पीछे के सालों में गवर्नमेंट ने बहुत ज़बरदस्त इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट किया है इसमें, डिफेंस में, गोला बारूद खरीदना ये वो, और उन्होंने डील कर ली है और सप्लाई अभी तक चल रही है या शुरू भी नहीं हुई है।
हम्म, बिल्कुल। जी। हाँ। ठीक है।
तो अगर बजट पहले दे दिया गया है। दूसरा इसमें एक रीजन ये हो सकता है, फर्स्ट टाइम डिफेंस का सेक्टर ऐसा हो रहा है कि इंडिया एक्सपोर्ट करने जा रहा है, तो मे बी पॉसिबल कि गवर्नमेंट के दिमाग में एक एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम रहा हो कि हम इतना एक्सपोर्ट करेंगे तो इतना इनकम आ जाएगा तो वो हम डिफेंस पे दे देंगे।
हाँ। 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 ठीक है।
तो ये कुछ ऐसे फैक्टर हो सकते हैं।
जी।